So welcome students, welcome to GYAN WISDOM. आज के क्लास में हम करने वाले हैं सेकंड क्लास ACCOUNTANCY का NPO का फर्स्ट इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्टरी लेक्चर जो था वो हमने कर लिया था लास्ट क्लास में। आज के क्लास में हम देखेंगे NPO के ऊपर एक क्वेश्चन प्रॉब्लम्स हम देखने वाले हैं Receipts and Payments account का, ठीक है। सो लास्ट क्लास में मैंने आपको बता दिया था क्या होता है NPO, आ, क्या होता है Receipts and Payment account, क्या होता है income and expenditure account, then हमने और बात किया था फॉर्मेट कैसा था Receipts and Payments account का, ठीक है। I hope कि आप सभी ने जरूर देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन में क्लिक करके आप जाकर या फिर डिस्क्रिप्शन में चेक कर लो, आपको मिल जाएगा। आप देखना, नया वाला देखना, पुराना वाला नहीं, ठीक है। 2020 का ये हमारा सेकेंड चैप्टर होगा, सेकेंड क्लास होगा NPO के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख जाएगा क्या है। तो from the following information prepare Receipts and Payment account. आपको रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाना है किसका, in the books of Guwahati cricket club, Guwahati cricket club के लिए, ठीक है। For the year ended 31/12/18, 31/12/18 के लिए। अच्छा, ये क्लास में मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं टोटली डिजिटल करूँगा, ठीक है, जहाँ पे आपको मैं लिख कर कभी कभी दिखाऊंगा जहाँ पे जरूरत होगा, नहीं तो बाकी सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पर वर्ड में, डिजिटल वर्ड में लिखे हुए आएंगे, ठीक है। अगर आपको ये वाला मेथड पसंद आता है तो नीचे जरूर कमेंट करके बताना, नहीं तो नेक्स्ट क्लास से हम फिर से वही बोर्ड पर ही लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। सो, सबसे पहले क्या करना है आपको, इस तरह से आपको एक फॉर्मेट बना लेना है Receipts and Payments account का, ठीक है। लेजर का फॉर्मेट बना लेना है। उसके बाद में ऊपर में लिखना है आपको तीन लाइन। पहला क्या लिखना है, इन द बुक्स ऑफ, जहाँ का भी है, जैसे यहाँ पर क्या है गुवाहाटी क्रिकेट क्लब, तो हम लिख देंगे in the books of Guwahati cricket club, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर लिखना है आ, क्या बना रहे हैं आप, Receipts and Payment account, तो आप कैपिटल में लिखो, लिख सकते हो तो Receipts and Payment account, नहीं तो आप स्मॉल में भी लिख सकते हो, ठीक है। पहला जो लेटर होगा कैपिटल रखना, बाकी सब स्मॉल रखना। So Receipts and Payment account, account word पूरा लिखना, आधा ए वाई सी मत लिखना, ए सी ना नहीं लिखना है, याद रखना, इस तरह से नहीं लिखना है, बिल्कुल अकाउंट पूरा ही लिखना है, ठीक है। उसके बाद में फिर लिखो फॉर द ईयर एंडेड, किस पीरियड के लिए बना रहे हो आप। अगर अकाउंट्स कर रहे हो तो आपको पता होगा ये चीज़ हम ऐसे ही करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात मैं नहीं बताऊंगा, बस पहला वीडियो इसलिए बता रहा हूँ। ओके, उसके बाद क्या करते हैं, हम फॉर्मेट ड्रॉ कर लेंगे लेजर का और अब हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले क्या लिखना था आपको याद होगा, मैंने बताया था Receipts and Payment account start with opening balance. एक बिगिनिंग बैलेंस से स्टार्ट होता है, अगर पुराना है तो, नया होता तो नहीं होता, बट पुराना अगर है, एक साल, एक साल भी पहले का है तो जो पिछला बैलेंस है वो कैरी फॉरवर्ड होगा। सो हम लिखेंगे टू बैलेंस बी डी, ठीक है। टू बैलेंस बी डी के नीचे में दो चीज आता है, कैश और बैंक बैलेंस, ठीक है। उसके बाद देखो क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, cash in hand on 1/1/20, that is 2020 का स्टार्टिंग में जनवरी 1 को इसके पास कितना रुपया था, 15,000 था कैश में, तो हम यहाँ पर कैश के बगल में लिख देंगे 15,000। देन बैंक के पास कितना था, 10,000, तो बैंक वाले कॉलम के बगल में लिख देंगे 10,000, ठीक है। देन उसके बाद देखो अब लिखा हुआ है subscription received from member. Subscription क्या था, लास्ट क्लास में बताया था, चंदा रिसीव्ड हुआ है, जो भी पैसा रिसीव हुआ है उसे हम क्या लिखते हैं, रिसिप्ट साइड में, डेबिट साइड में हम लिख देंगे सब्सक्रिप्शन, टू सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड भी लिख सकते हो या फिर टू सब्सक्रिप्शन इतना ही लिखो, या फिर टू सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड लिखो।
अमाउंट बैठा दो कितना, thirty thousand. Then salary paid, अब हम सैलरी जब देते हैं तो क्या होता है, एक पेमेंट होता है, आपको याद होगा कैश बुक आपने किया था इलेवन में, सेम वही मेथड वही बेसिस है, वहाँ पर वो और ज़्यादा वो ज़्यादा था ट्रिपल कॉलम कैश बुक, यहाँ पर बस रिसिप्ट और पेमेंट, मतलब simple call simple cash book जैसा ही है, ठीक है, सिंगल कॉलम कैश बुक जैसा। सो सैलरी पेड क्या है, हमारा पेमेंट है, तो हम पेमेंट के साइड में क्या लिख देंगे, सैलरी पेड, ठीक है, कितना रुपया, five thousand by salary paid. Next क्या है हमारा, डोनेशन रिसीव्ड, डोनेशन मिला है हमें, हमें पैसा मिला है तो हम क्या लिखेंगे, टू साइड में लिखेंगे टू डोनेशन या फिर टू डोनेशन रिसीव्ड, ठीक है। देन क्या है, देन है life membership fees received. Life membership fees received का मतलब क्या हुआ, ऐसा पैसा जो एक बार आपको मिला और वो जो मेंबर है वो लाइफ टाइम के लिए आपका मेंबर बन जाएगा। हालांकि यहाँ पर हमें पैसा मिला है तो ये भी रिसिप्ट साइड में लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, टू एल एम एफ या फिर to life membership fees received या टू एल एम एफ लिख कर छोड़ दो। Next L M F means life membership fees ही आपको लिखना है, ठीक है, शॉर्ट नहीं लिखना है एग्जाम में। स्पोर्ट्स मटेरियल परचेज, जब आप कोई चीज़ परचेज करते हो तो क्या होता है, हमारा हाथ से पैसा जाता है, तो ये क्या है, पेमेंट है, तो आप लिखोगे बाई पेमेंट साइड में बाई स्पोर्ट्स मटेरियल कितने रुपए का है, फिफ्टीन थाउजेंड, तो आप fifteen thousand. Then honorarium to coach, honorarium to coach, honorarium क्या होता है, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था, तो ऑनरेरियम क्या हमारे लिए पेमेंट है, तो हम लिख देंगे पेमेंट साइड में by honorarium to coach. Then क्या है, सैलरी आउटस्टैंडिंग। अब देखो सैलरी आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग कोई भी अमाउंट नहीं आता है क्योंकि ये कैश बेसिस में नहीं होता है, ठीक है। आउटस्टैंडिंग मतलब क्या होता है, आपने पैसा दिया ही नहीं, जब आपने पैसा दिया ही नहीं तो ये पेमेंट कैसे होगा, आपने पेमेंट नहीं किया है तो ये नहीं आएगा, ठीक है। डेप्रिसिएशन ऑन स्पोर्ट्स मटेरियल, ये भी हमारा नहीं आने वाला है क्योंकि ये भी क्या है, डेप्रिसिएशन क्या होता है, नॉन कैश आइटम होता है, आपको पता होगा, तो इसलिए ये भी क्या होगा, नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ से आप एक बात याद रखो, आ, अगर ऐसा रहे outstanding salary for last year paid during the year, तो ये जरूर आएगा। क्यों आता, क्योंकि ये पिछले साल का आउटस्टैंडिंग था, इस साल में पे किया गया है। बट इस क्वेश्चन में क्या है, क्या बोला गया है, सिर्फ outstanding on thirty one twelve, thirty one December, thirty first December twenty, so ये आउटस्टैंडिंग है, अभी तक पेमेंट नहीं हुआ है, तो ये नहीं आएगा, डिप्रिसिएशन नहीं आएगा। स्कॉलरशिप टू स्टूडेंट्स, जब हम स्कॉलरशिप देते हैं स्टूडेंट्स को तो क्या होगा हमारे लिए, ये पेमेंट हो गया, मतलब हमने दिया है तो ये पेमेंट साइड में चला जाएगा बाय स्कॉलरशिप टू स्टूडेंट्स या by scholarship. Sale of old newspaper, old newspaper जब आप, अ, बेचते हो तो क्या होता है, हमारे पास पैसा आता है, या फिर कोई भी सामान जब हम बेचे तो पैसा आएगा, तो ये रिसिप्ट साइड में आएगा। इवन अगर आप फिक्स्ड एसेट्स भी बेचते हो तो भी आपको रिसिप्ट में लिखना है, ठीक है, क्योंकि पैसा आपके पास आया है। यहाँ पर बस एक ही चीज़ देखना है, पैसा आया तो लिखो रिसिप्ट में, गया तो पेमेंट में, बात खत्म। नेक्स्ट क्या है, मीटिंग एक्सपेंसेस पे हुआ है तो ये आपका पेमेंट साइड में चला जाएगा, by meeting expenses. Admission fees received, admission fees अगर आया है, मिला है हमें, तो ये भी क्या होगा, to admission fees received. Next क्या है हमारे पास में, कैश इन हैंड ऑन थर्टी वन ट्वेल्व, यहाँ पे एटीन नहीं होगा, ट्वेंटी होगा, ठीक है, तो थर्टी वन ट्वेल्व ट्वेंटी में आपको ट्वेंटी दिखेगा, हाँ, सो ट्वेंटी में। अब देखो यहाँ पर एक चीज़, कैश इन हैंड है हमारे पास में कितना, टेन थाउजेंड रुपीज़। अब यहाँ पर क्या करना है, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था बैलेंस कैसे करना है, ठीक है। सो ये आप अब लिख दो पेमेंट साइड के नीचे में लिख दो by balance CD, by balance CD हमने लिख दिया। उसके बाद क्या लिख दिया हमने, कैश इन हैंड या फिर कैश बैलेंस कैश लिख दो। कितना रुपया है, दस हज़ार। अब एक और चीज़ रह जाता है कि बैंक का पैसा कब आएगा। मैंने आपको लास्ट में बताया था, इस तरह से होता है हमारे पास में।
सपोज मान लो ये दो अकाउंट का दो लेजर का पॉइंट, ठीक है। सपोज मान लो यहाँ पर हमने क्या किया, अभी यहाँ पर बाय बैलेंस हमने लिख दिया सीडी, एक होगा कैश, एक क्या होगा बैंक होगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बैलेंस करना है। आप इसे बैलेंस करोगे और अगर मान लो आपका ये आपका क्या था, रिसीट्स था, ये क्या था, पेमेंट था। अगर मान लो पेमेंट ज़्यादा है रिसीट से, मतलब मान लो ये है दस, दस हज़ार और ये है मान लो पाँच हज़ार, तो बैलेंस इधर आएगा, तो ये चीज़ जो है इधर आ जाएगा। और अगर ये ज़्यादा है इससे तो ये बैलेंस जो है इधर आता है। हमने पढ़ा है इलेवन में, तो इसलिए मैं इस पर भी डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, ठीक। सो बैलेंस करना है आपको। सो बैलेंस करने के लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले जोड़ो बोथ साइड को, ठीक है। जब आप ऐड करते हो इन सभी को जब सम अप करोगे, सो रिसिप्ट का आपका टोटल कितना होता है, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। और यहाँ पर जब टोटल जब आप ऐड करते हो तो आपके पास कितना हो रहा है, फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। सो अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो यहाँ पर आ जाएगा बैंक में, तो हम यहाँ पर लिख देंगे कितना, थर्टी सिक्स थाउजेंड हमारा क्या हो गया, बैंक का बैलेंस हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, Receipts एंड पेमेंट अकाउंट बनाते हैं। और बाद में आप क्या कर सकते हो, इसी बैलेंस को जो कैश और बैंक का जो भी बैलेंस था उसको उठाकर आप यहाँ पर फिर से लेजर के बाद में बाहर में लिख सकते हो, ठीक है। सो इस तरह से हम Receipts एंड पेमेंट अकाउंट बनाते हैं। ये मैंने एक सम लिया है जस्ट, uh, इलस्ट्रेट करने के लिए, इजी वाला, ठीक है। धीरे धीरे हम और भी अलग अलग तरह के क्वेश्चंस देखेंगे, इवन हम एनसीईआरटी का भी क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। नीचे कमेंट करके बताना कि आपको और कैसा चाहिए, हालांकि ट्वेल्व वाले हो तो अभी तो ज़्यादा पता नहीं चलेगा, बट कैसा लगा वीडियो नीचे जरूर बताना, ठीक है। एक से दो बार देख लो अच्छा तरह से वीडियो को, पूरा समझ में आ जाना चाहिए। NPO हो सकता है तो आपका कॉलेज स्टार्ट होने से पहले हम NPO यहीं पे खत्म कर देंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। और मैं ये भी बता दूं कि आप अगर इंग्लिश देखना चाहते हो तो इंग्लिश का भी क्लास अपलोडेड हो चुका है, ठीक है, तो आप वो भी देख लो, और नहीं हुआ तो एक दो दिन में आ जाएगा, ठीक है, इंग्लिश का। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो, ठीक है। इंग्लिश और ACCOUNTANCY और प्लस बाद में होने से अल्टी भी हम कर पाएंगे यहाँ पर, ठीक है। वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, नीचे कमेंट करके जरूर बताना कैसा लगा वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।
सब्सक्राइब करें GYAN WISDOM चैनल को और बेल आइकन क्लिक करें लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।